दोस्तों ये है Mahindra का न्यू लॉन्च Tractor जो कि MAT सीरीज के अंदर आता है।
कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में dual acting hydraulic balance type power steering दी हुई है।
अब ये Tractor आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स नहीं बल्कि बारह फॉरवर्ड तीन reverse fully side shift gearbox के साथ में आता है।
Heavy duty straight forward non adjustable company fitted front axle मिल जाते हैं।
अब कंपनी ने जो है इस Tractor के अंदर डोजर वगैरह की आपको देख सकते हैं प्रॉपर पॉइंटिंग जो है करा के दी हुई है, जिससे आप इस Tractor में डायरेक्ट जो है डोजर वगैरह की इंस्टॉलेशन भी ले सकते हैं।
इंडिया का सबसे
ज़्यादा heavy duty planetary hub reduction type rear axle मिल जाता है।
ड्यूटी कंपनी Mahindra ने जो है
Company fitted dual distributor valve मिल जाते हैं। अब आपको इस Tractor में टॉपलिंग के तीन नहीं बल्कि दो पॉइंट दिए हुए हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में Mahindra ने जब से इस मॉडल को MAT सीरीज के अंदर लॉन्च किया है तब से इस Tractor के इंजन में बहुत ही सारे इंप्रूवमेंट और इस Tractor की पावर परफॉर्मेंस को चेंज करके जो है कंपनी ने इस Tractor को रीलॉन्च रीलॉन्च किया हुआ है, जिसके कारण अब इस Tractor में आपने देखे होंगे आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स नहीं बल्कि बारह फॉरवर्ड तीन रिवर्स गियर के साथ में आता है।
दोस्तों
साथ ही कंपनी ने जो है इस Tractor में पीटीयू की क्लच के अंदर भी बदलाव करके यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में पीटीयू के अंदर सेपरेट यानी कि इंडिपेंडेंट क्लच दे दिया है। साथ ही में ट्रांसमिशन के अंदर कंपनी ने जो है इस Tractor में सेपरेट इंडिपेंडेंट क्लच दे दिया है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम एक ऐसे दमदार पावरफुल Tractor का फुल रिव्यू वीडियो करने जा रहे हैं जो कि 50 हॉर्स पावर की श्रेणी में सबसे ज़्यादा एक न्यूटन मीटर की टॉर्क लेके आता है। तो चलिए इस Tractor का करते हैं आज का full detail review video start. उससे पहले यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। सबसे पहले हम बात करें इस Tractor में हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर के पंप की, तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में डुअल पंप दिए हुए हैं, जिससे आपको हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर शानदार परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही Mahindra ने जो है आपको इस Tractor में हाइड्रोलिक के अंदर सेपरेट और काफी बड़ा ऑयल फिल्टर लगा के दिया हुआ है, जिससे इस Tractor की लिफ्ट में ऑयल जो है बेटर फिल्ट्रेशन के साथ में जाता है, जिससे इस Tractor की लिफ्ट स्मार्ट सेंसिंग के साथ में शानदार तरीके से परफॉर्म करती है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में Mahindra का dedicated side shift battery box देखने के लिए मिलता है, जिसमें आपको 12 वोल्ट अठहत्तर एएच की बैटरी देखने के लिए मिलती है। और यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में Mahindra ने इंजन ऑयल फिल्टर की पोजीशन रखी हुई है। साथ ही इस Tractor में जो आपको अल्टरनेटर मिल जाता है 12 वोल्ट छत्तीस एम्पीयर के साथ में इस Tractor का अल्टरनेटर आता है। दोस्तों इस Tractor में यदि हम रेडिएटर के अंदर बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में 50 हॉर्स पावर की श्रेणी में काफ़ी बड़ा जो है आपको इस Tractor में रेडिएटर ऑफर किया हुआ है, जिससे इस Tractor का इंजन बेटर कूलेंट सिस्टम के साथ में लंबे तरीके लंबे समय तक जो है शानदार परफॉर्मेंस के साथ में वर्क करता है। और यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में देख सकते हैं ड्राई टाइप जो है आपको इस Tractor में एयर क्लीनर भी दिया हुआ है, एयर फिल्टर जो कि डुअल एलिमेंट के साथ में आता है। यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में डबल डीजल फिल्टर की पोजीशन मिल जाती है। सेल्फ स्टार्टर मोटर के अंदर बात करेंगे तो 12 वोल्ट 2 किलो वाट तक की जो है आपको इस Tractor में Mahindra self starter motor offer करता है। यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में डोजर वगैरह की पॉइंटिंग कंपनी ने प्रोविजनल पहले से करा के दी हुई है, जिससे आप इस Tractor में डायरेक्ट डोजर वगैरह की इंस्टॉलेशन ले सकते हैं।
साथ ही इस Tractor में जो है आपको बॉस कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप देखने के लिए मिलता है। इस Tractor में जो है आपको उनतीस सौ उन्यासी सीसी का चार cylinder water coolant four stroke direct injection naturally aspirated पचास हॉर्स पावर का इंजन मिल जाता है, जो कि ऑलमोस्ट एक सौ संतानवे न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जनरेट करता है। और इस Tractor का जो इंजन है 540 से लेकर लगभग लगभग 2100 रेटेड आरपीएम तक वर्क करता है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम जिस Tractor का फुल डिटेल रिव्यू कर रहे हैं ये है Mahindra की तरफ से आने वाला Mahindra का yuvo 585di जो कि MAT सीरीज के अंदर आता है। इस Tractor में यदि हम फ्रंट लुक की बात करें तो Mahindra का डेलिकेटेड लुक और लोगो देखने के लिए लग, मिलता है। कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में बहुत शानदार तरीके से जाली की प्रॉपर फिटिंग एंड फिनिश दी हुई है, जिससे इस Tractor के रेडिएटर में पर्याप्त मात्रा में हवा लगती है। राइट तरफ भी जो है आपको इस Tractor में सेम स्टिकर सेम बेजिंग देखने के लिए मिल जाते हैं। इस Tractor के जो आपको फ्रंट एक्सल मिलते हैं, यहाँ पर कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में straight forward non adjustable company fitted heavy duty front axle दिए हुए हैं। टायर साइज के अंदर यदि हम बात करें दोस्तों इस Tractor में, तो यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में ऑलमोस्ट सात पचास बाय सोलह का टायर देखने के लिए मिल जाता है। और पिछले टायर के अंदर यदि हम बात करें तो यहाँ भी कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में एमआरएफ कंपनी का टायर ऑफर किया हुआ है। और इस Tractor का जो पिछला टायर है चौदह नौ अट्ठाईस टायर साइज के साथ में आता है। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम आए हुए हैं श्री दक्ष मोटर्स, जो कि उज्जैन में स्थित है कृषि उपज मंडी के पास। और यहाँ पर जो है आपको Mahindra के रीलॉन्च या नए मॉडल सबसे पहले देखने के लिए मिलते हैं मध्य प्रदेश के अंदर। इनकी कॉन्टैक्ट डिटेल भी जो है आपको डिस्प्ले में शो कर रही है, आप जो है इनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करके कोई सा भी मॉडल जो है बुक कर सकते हैं। बात करें इस Tractor में और भी ज़्यादा फीचर्स की, तो यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में देख सकते हैं फुट स्टेपर जो है इंजन से कनेक्ट करके दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लाइफ के अंदर देखने के लिए मिलेगा। प्लेट प्लेटफॉर्म जो है कंपनी ने आपको इस Tractor में एकदम फ्लैट प्लेटफॉर्म ऑफर किया हुआ है, जिससे आपको इस Tractor में चढ़ने उतरने में साथ ही इस Tractor को चलाने में किसी भी प्रकार की दिक्कत या परेशानी नहीं जाएगी। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की यदि हम बात करें तो यहाँ पर कंपनी जो है आपको इस Tractor में एकदम डिजिटली इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑफर करती है, जिसके अंदर आपको gear indicator position, battery service reminder, tractor के टोटल टेम्परेचर, Tractor के टेम्परेचर की इंफॉर्मेशन, लाइव आरपीएम की इंफॉर्मेशन, साथ में Tractor के टोटल ड्रिवन घंटे की इंफॉर्मेशन जैसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही इस Tractor में फ्यूल टैंक कैपेसिटी के अंदर बात करें तो 60 लीटर की जो है Mahindra आपको इस Tractor में फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर करता है। ड्राइवर के राइट तरफ यदि हम बात करें तो यहाँ पर जो है आपको इस Tractor के डीसीपीसी लीवर मिल जाते हैं। यहाँ पर कंपनी ने आपको जो है डिफेंशियल गियर ऑफर किया हुआ है। ड्राइवर के राइट तरफ जो है आपको इस Tractor के नंबर ऑफ गियर चार मिल जाते हैं। इसी में रिवर्स का गियर कंपनी ऑफर करती है। ब्रेकिंग के अंदर बात करेंगे तो इसमें जो है कंपनी आपको multiplated oil immerse disc brake offer करती है, जिससे आपको ब्रेकिंग में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस के साथ में शानदार परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। साथ ही यहाँ पर जो है कंपनी आपको 12 वोल्ट की mobile charging connectivity with mobile storage box के साथ में ऑफर करती है।
ड्राइवर के लेफ्ट तरफ यदि हम बात करें इस Tractor में तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस Tractor में लो हाई मीडियम का गियर दिया हुआ है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में पीडीयू के अंदर सेपरेट लीवर मिल जाता है, जिसमें आपको फॉरवर्ड और रिवर्स गियर देखने के लिए मिलता है। साथ ही पीडीयू के अंदर सेपरेट क्लच मिल जाता है। इस Tractor में जो आपको मल्टी गियर स्पीड पीडीयू देखने के लिए मिलता है और ट्रांसमिशन के अंदर कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में सेपरेट क्लच ऑफर किया हुआ है। साथ ही दोस्तों इस Tractor में यदि हम बात करें आरपीएम की, दो सौ इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम क्लेम करती है कंपनी। टर्निंग रेडिएशन के अंदर बात करें, बहुत तगड़ी टर्निंग रेडिएशन लेके आता है Tractor. Engine cut off lever, ठीक चाबी के नीचे जो है आपको इस Tractor का इंजन कट ऑफ लीवर मिल जाता है। तो दोस्तों ये तो थी ऊपर के फीचर्स की बात। इसी तरह कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में पिछले हिस्से भी में बहुत ही शानदार फीचर्स डाल के दिए हुए हैं। हैवी ड्यूटी कंपनी फीटेड चार जगह से सपोर्टिंग बार के साथ में आने वाला पैसेंजर ग्रैब हैंडल, साथ ही फेंडर के नीचे जो गैप है बहुत शानदार मेंटेन करके रखा है कंपनी ने, जिससे इस Tractor में पड़लिंग मचौआ करते समय इस Tractor के फेंडर नहीं बजने वाले। पीछे की तरफ भी जो कंपनी ने आपको इस Tractor में फीचर्स दिए हुए हैं, यहाँ पर लाजवाब फीचर्स मिलते हैं। इंडिया का सबसे ज़्यादा heavy duty planetary hub reduction वाला रियर एक्सल कंपनी जो है आपको इस Tractor में ऑफर करती है। इस Tractor में यदि हम बात करें टॉपलिंग के अंदर पॉइंट की, तो दो नहीं, अब कंपनी ने जो है आपको इस Tractor में तीन नहीं दो पॉइंट ऑफर किए हुए हैं, जो कि fully automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। हैवी ड्यूटी कंपनी फिटेड जो है आपको इस Tractor में डबल डिस्ट्रीब्यूटर बॉल्ब मिल जाते हैं, जिससे आप इस Tractor में मल्टी प्लाउ जैसे बड़े बड़े संयंत्र ऑपरेट कर पाएंगे। साथ ही ये Tractor आता है 50 हॉर्स पावर के साथ में। इस Tractor में मिलता है आपको 46 हॉर्स पावर का मल्टी गियर स्पीड पीडीयू, जो कि 12 फॉरवर्ड 3 रिवर्स गियर ऑप्शन के साथ में आता है। और कंपनी जो है आपको इस Tractor में ऑलमोस्ट 1700 केजी की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी ऑफर करती है। साथ ही यहाँ पर जो है आपको इस Tractor में गोल वाली हेलोजन बैकलाइट देखने के लिए मिलेगी, जो नाइट के अंदर आपको काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी देगी। और इसमें जो है आपको heavy duty company fitted almost 75 KG का फ्रंट बम्पर देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों ये थी Mahindra yuvo 585 mat सीरीज के अंदर आने वाले Tractor का फुल रिव्यू वीडियो। आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।